बूर्णिंग ओलफ यू, यह सचे, नाओ वी विल दू मेजरिंग मास, विच वन कंसेप्ट, मेजरिंग मास, ग्राम और किलोग्राम, ग्राम और किलोग्राम यूनिट्स हम यूज करते हैं, नाओ वी विल चेक, ग्राम और किलोग्राम हम कहां पर यूज करते हैं, व्लिव दू इनके लिए हम किलोग्राम यूज करते हैं, light objects जैसे pencil है, small books है, उनके लिए हम gram use करते है, और जो very light objects है, like as feather, safety pins, medicine tablets, उनके लिए हम क्या use करते है, milligram, clear, now, yes, बचे, we will start exercise 10.5, this one exercise you will do on the book, yes, first question, filling the blanks with the most suitable unit, kilogram, gram and milligram, clear, सब जो heavy चीचे है, उनके लिए हम क्या use करते है, heavy objects के लिए, kilogram, जो मरपस light objects है, उनके लिए, gram, जो very light objects है, उनके लिए, क्या use करते है, milligram, okay, अब packet of salt, salt का packet तो heavy होते है, तो इसके लिए हम क्या use करेंगे, kilogram, clear, okay, second, pencil, pencil के लिए हम क्या use करते है, pencil और books के लिए, gram, क्या use करते है, 10 gram का होगा, clear, gram, जो pencil हमारी 10 gram की होगी, next, 8 year old boy, 30, boy का weight तो kg में होगा, 30 kg, okay, book weight, book का weight में नहीं बताया था, book का weight हम gram में करते है, clear, now, fifth question, feather, feather के लिए हम milligram use करते है, 10 milligram, clear, okay, apple का weight है, वो हम किसमें use करेंगे, 125 gram, now, we part, write the mass in ascending order, इसको आपने ascending order में करना है, ascending order में सबसे पहले, सबसे चोटा नंबर आता है, सबसे चोटा मास, जो कम weight है जिसका, वो आएगा सबसे पहले, okay, ये हैं हम अरपस 3 kg, 300 gram, ये 3 kg है, ये 6 kg है, ये 3 kg है, दोनों में छोटा कौन है, 3 kg वला चोटा है, बट इसमें 3 kg के सा 300 है, इसमें 3 kg के सा 900 है, सबसे चोटा कौन है, ये वाला, ये one number पे आएगा, फिर कौन सा आएगा? ये वाला आएगा सबसे बड़ा कोन है 6 kg वाला ये last आपे आएगा clear? one three two second में यहाँ पे 5 kg है यहाँ पे 6 kg है यहाँ पे 4 kg है सबसे छोटा कोन है? 4 kg वाला फिर कोन सा आएगा? 5 kg वाला फिर कोन सा आएगा? 6 kg वाला clear? Now by the C part match the picture with their most likely mass ठीक है उसके साथ मैच करना है ओके एलेफिन तो बहुत हैवी होगा means 3000 kg होगा इसको मैच कर दो इसके साथ पेपर है पेपर तो बहुत लाइट होगा लाइट चीज के लिए हुम क्या यूज़ करते हैं correct okay नाओ शुगर है शुगा तो टेन केजी तो होगी ना पूरी आपके पास पूरी ये वाली पूरी बकिट बोरी जो भी है सैक है ठीक है शुगर उप सैट्बुशर्टर। ओके नाओ जो मार पस बक्री ट्राएगी वो 2 kg, clear? Hope you have understand this one exercise. If you have any query, then you can ask me by the WhatsApp group. Thank you, have a nice day.